नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel profit study में। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं railway new vacancy 2024 के अंतर्गत सभी साथियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है, बिग BREAKING NEWS निकल के आ रही है कि फाइनली रेलवे का सीईए नंबर चार ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस के रिगार्डिंग रेलवे ने फुल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इससे पहले कुछ दिन पहले हम लोगों ने देखा था कि आपका शॉर्ट नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया, किया गया था आरआरबी का। यहाँ पे बात करेंगे तो PARAMEDICAL वैकेंसी का, जिसमें तेरह सौ यहाँ पे छिहत्तर के आसपास जो वैकेंसियां हैं वो निकल कर आई है और आज के डेट में रेलवे ने इसका फुल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। कुल इसमें 20 तरह के ट्रेड है और इसमें फिर से कुछ बार बदलाव किया गया है। आप लोगों ने देखा कि एएलपी का प्रक्रिया में बदलाव हुआ है, टेक्नीशियन में बदलाव हुआ है, जेई में भी यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में बदलाव किया गया है और सेम उसी प्रकार आपका RRB PARAMEDICAL के भी वैकेंसी में रेलवे ने इस बार बदलाव किया है। क्या बदलाव है, आरआरबी वाइज वैकेंसी कितनी, फुल नोटिफिकेशन में क्या क्या मेंशन किया, सारे मुद्दों पर आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जितने कैंडिडेट चैनल पर फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब नहीं किए, फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट के लिए। इसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हर तरह का लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट कंटिन्यू आपको वहां पे देखने को मिलते रहते हैं। साथियों, आप रेलवे की किसी भी भर्ती के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए बेस्ट बुक लेके आए हैं जो आपका किरण पब्लिकेशन की तरफ से रिलीज किया गया है। ये बुक आपका रेलवे ऑल एग्जाम करके आती है, technical, non technical, group D, RPF SI, RPF SI constable, तमाम तरह के जो भी यहाँ पे भर्तियां रेलवे में रिलीज की गई है, इसके लिए बहुत ही हेल्पफुल बुक है जो आपका मैथमेटिक्स चैप्टर वाइज और टाइप वाइज यहाँ पे रिलीज की गई है, जिसमें दस हज़ार से ज़्यादा उन्नीस सौ छियानवे से लेकर अभी तक जितने भी प्रश्न आए वो आपको एकत्रित देखने को मिलते हैं। सेम उसी प्रकार आपका रीजनिंग का भी बुक यहाँ पे रिलीज किया गया रेलवे ऑल एग्जाम करके, जिसमें सॉल्ट पेपर आपका सत्तासी सौ से ज़्यादा उन्नीस सौ छियानवे से लेकर अभी तक सारे के सारे प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। उसी प्रकार आपका किरण पब्लिकेशन की तरफ से रेलवे यहाँ पे सार संग्रह करके एक बुक रिलीज की जाती है, जिसमें आपका सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा फैक्ट और ये खान खान सर पटना के द्वारा यहाँ पे रचित है। सामान्य अध्ययन उन्नीस सौ बानवे से लेकर दो हज़ार बाईस तक जितने भी रेलवे के एग्जाम हुए सारे के सारे सामान्य विज्ञान यहाँ पे प्रश्न जो है देखने को मिलेंगे। और अभी तक का सबसे लेटेस्ट जो है किरण पब्लिकेशन की तरफ से रिलीज किया गया रेलवे ऑल एग्जाम करके technical, non technical, RPF SI group D के तहत सामान्य जानकारी एवं सामान्य विज्ञान चैप्टर वाइज सॉल्ट पेपर आपको इसमें देखने को मिलेंगे। उन्नीस सौ छियानवे से लेकर रेलवे के जितने भी लेटेस्ट एग्जाम हुए सारा का सारा प्रश्न आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और सैंतीस सौ नब्बे से ज्यादा इसमें objective type based practice set के रूप में दिया गया है। तो इस बुक को खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया, नहीं तो नियरेस्ट बुक स्टोर पर विजिट करके इस बुक को परचेस कर सकते हो। साथियों, हम आ गए हैं रेलवे के PARAMEDICAL के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। Government of India, ministry of railway, railway recruitment board, centralise employment notification चार ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस के संदर्भ में। स्क्रॉल करके नीचे बढ़िएगा तो यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेसेस जो है देखने को मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पे आता है इंपॉर्टेंट डेटेस। तो इंपॉर्टेंट डेटेस आपका PARAMEDICAL कैटेगरी वैकेंसी के लिए आपको शॉर्ट नोटिस में भी यहाँ पे बता दिया गया था कि ओपनिंग डेट आपका यहाँ पे सत्रह अगस्त रखा गया है और लास्ट डेट आपका सोलह सितंबर रखा गया है। वहीं करेक्शन के रिगार्डिंग अगर बात किया जाए तो करेक्शन में आपको लोग देख लीजिए सत्रह अक्टूबर सत्रह सितंबर से लेकर छब्बीस सितंबर तक आप लोग इसका ऑनलाइन करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं तो आपका देखिए इसमें जो टोटल वैकेंसी है वो आपको 20 तरह का वैकेंसी जो है आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ 20 तरह का वैकेंसी से और टोटल यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी जो है आपका तेरह सौ छिहत्तर ही देखने को मिल रहा। जितना शॉर्ट नोटिस में जारी हुआ था उतना ही वैकेंसी आपको फुल नोटिफिकेशन में भी देखने को मिल रहा। वहीं बात करें तो इसमें देखिए कुछ ऐसे भी पोस्ट है जिसमें एकदम ना के बराबर वैकेंसी है, जैसे आपका देखिए डेंटल हाइजिस्ट में बात करेंगे तो मात्र तीन पोस्ट है। उसके बाद यहाँ पे देखिए सिर्फ और सिर्फ दो पोस्ट है लेबोरेटरी सुपरिटेंडेंट में। उसके बाद यहाँ पे भी आपका दो दो पोस्ट करके थेरेपिस्ट में और आपका कैट लेबोरेटरी टेक्नीशियन में दो दो पोस्ट करके रिलीज किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार का करके यहाँ पे पोस्टों का जो विभाजन है, बंटवारा है, वो किया गया। सबसे ज़्यादा जो आपका नर्सिंग सुपरिटेंडेंट में जो है सात सौ तेरह पोस्ट देखने को मिलता है। बाकी आप इसका इसकी स्नैपशॉट ले ले, ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, उसके बाद आप एक एक करके पोस्ट भी देख सकते हैं। मेडिकल स्टैंडर्ड में बात किया जाए तो इसमें आपका लोएस्ट मेडिकल स्टैंडर्ड रहता है बी टू, सी वन और सी टू वाले भी कैंडिडेट इसमें फॉर्म भर सकते हैं, परंतु जो इसमें सैलरी स्ट्रक्चर रहता है वो अच्छा खासा ऑफिसर ग्रेड का सैलरी इसमें देखने को मिलता है, क्योंकि ये जो आपका जॉब है वो सेवन सी पे जो पे लेवल है वो सेवन के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब इसमें ये जो आपका एज का काउंट किया जाएगा वो आपका एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस के डेट से एज का काउंट किया जाएगा और सभी पोस्ट में अलग अलग आपका एज का क्राइटेरिया देखने को मिलेगा, अठारह से छत्तीस, बीस से तैंतालीस, इक्कीस से तैंतीस, ठीक है। किसी किसी पोस्ट में आपका मिनिमम एज जो है बीस है और बाकी मैक्सिमम में आपका अट्ठारह ही रखा गया है। एस टी एस सी वाले को पाँच साल, ओ बी सी वाले को तीन साल का एज में रिलैक्सेशन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं तो आपका जैसे रेलवे का एग्जाम वगैरह होता है सेम वही होगा। इसमें आपका एक बटा तीन का नेगेटिव मार्किंग भी रखा गया है और इसमें आपका सीबीटी एग्जाम के माध्यम से आपका इसमें सिलेक्शन किया जाएगा, जो मल्टीपल मल्टीपल फेजेस में आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं तो एग्जाम का क्राइटेरिया तो आप लोग जानते ही हैं कि इसमें एस टी एस सी को फ्री वर्ल्ड फ्री रेलवे का ट्रेवल पास भी मिलता है जब वो एग्जाम देने जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें तो इसके रिगार्डिंग आपका हेल्प हेल्प डेस्क ने यहाँ पे आपका नंबर और मेल सपोर्ट भी आप लोगों को दिया गया, तो किसी प्रकार का क्वेरी के लिए आप सीधे रेलवे से अपना क्लियरिफिकेशन को दूर कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए बी वन मेडिकल में किस प्रकार के स्टूडेंट होते हैं, सी वन सी टू में वो सारा कुछ आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है कि आपका जो आई विजन है वो क्या है, कलर ब्लाइंडनेस का क्या है, वो सारा कुछ इसमें मेंशन किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, देखिए एज लिमिट का क्राइटेरिया को पूरा आपको बता दिया गया है, सीरियल वाइज पोस्ट कोड वगैरह बता दिया गया है और यहाँ पे U R, E W S, O B C, N C L और एस टी एस सी का सारा डिटेल यहाँ पे आप लोगों को मेंशन कर दिया गया है कि कितने कितने ईयर वाले जो कैंडिडेट है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे फीस के रिगार्डिंग बात करेंगे तो फीस का वही रेलवे का पुराना नियम है कि अगर आप O B C, you are और ई डब्ल्यू एस है तो आपको पाँच सौ रुपये का फीस लगेगा। बाकी S T S C, ex serviceman, P W D, female और ट्रांजिटर जितने भी महिलाएं हैं उनके लिए यहाँ पे टू फिफ्टी लगेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करें और आपका जो फीस है वो रिफंड हो जाता है। रिफंड तब होता है जब आप यहाँ पे सीबीटी एग्जाम में बैठते हो, आप पास हो फेल हो उससे कोई भी मतलब नहीं है। अगर आप रेलवे के सीबीटी एग्जाम में बैठ रहे हो तो आपका फीस जो है यहाँ पे वापस कर दिया जाता है। अब सबसे बड़ी बात आती है कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस। तो देखिए साथियों रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या है कि ओनली वन ओनली वन ऑनलाइन एप्लीकेशन, मतलब सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही यहाँ पे ऑनलाइन जो अप्लाई है फॉर्म करना है। और the question paper for single stage CBT will be 90 minute during 100 question. तो इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका एक सिंगल सीबीटी होगा और सिंगल सीबीटी में आपका यहाँ पे 90 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे। इसमें आपका सीबीटी टू साइको वगैरह कुछ नहीं है, सिर्फ एक सिंगल सीबीटी के माध्यम से आप यहाँ पे रेलवे नौकरी, वो भी आपका लेवल सेवन का जॉब यहाँ पे पा सकते हो, ठीक है। ये आपका इस प्रकार सिलेबस जो है वो दिया गया है कि किस मार्क्स में कितने कितने आपको जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो देखने को मिल सकते हैं। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है और ये आपका नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला का जो क्राइटेरिया है वो आपको यहाँ पे समझाया गया है अच्छे से। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सारा रेलवे का ऑफिशियल साइट के रिगार्डिंग यहाँ पे आपको अपडेट दे दिया गया है। देखिए यहाँ पे आपका बात करेंगे तो आपका सी ई सी ई एन चार ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस पोस्ट वाइज पैरामीटर, ठीक है। यहाँ पे आपका मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग आपको बताया गया है। तो सभी पोस्ट का यहाँ पे आपका लेवल, पे, पे, पे स्ट्रक्चर और medical standard, lower age, upper age और यहाँ पे पीडब्ल्यूडी के रिगार्डिंग क्या स्टेटस है, कोई पोस्ट, पोस्ट है या नहीं है। और यहाँ पे आपको यहाँ पे बता दिया गया है कि किस पोस्ट के लिए क्या क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया रहने वाला है। तो इसके लिए आप प्रीवियस वीडियो को देख लीजिएगा, उसमें हमने पूरा डिटेल से बता दिया गया है कि पोस्ट बाय क्वालिफिकेशन इसमें क्या रहने वाला है, ठीक है। इसी तरह जितना भी पोस्ट है यहाँ पे, जैसे यहाँ पे देखिए फील्ड फील्ड वर्कर का नया पोस्ट को ऐड किया गया है, इसमें सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ट्वेल्थ मांगा गया है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ ट्वेल्थ मांगा गया है। उसके बाद यहाँ पे बात करेंगे लेबोरेटरी असिस्टेंट ग्रेड का है, इस प्रकार साइंस में टेन प्लस टू और diploma in medical laboratory technician मांगा गया है। तो इस प्रकार करके आप यहाँ पे सारा जो पोस्ट वाइज डिटेल है वो देख सकते हो। अब यहाँ पे आता है आरआरबी वाइज वैकेंसी डिटेल। तो देखिए आरआरबी वाइज वैकेंसी डिटेल में बात करेंगे तो यहाँ पे टोटल आपका आरआरबी वाइज जो पोस्ट है वो बहुत कम आपको देखने को मिलता है, क्योंकि ऑलरेडी RRB PARAMEDICAL का जो वैकेंसी है वो बहुत कम पोस्ट पे आता है और बहुत कम इसमें छात्र भी अप्लाई करते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारा क्राइटेरिया रखा जाता है जो सभी छात्र इस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर पाते, जिसके कारण बहुत कम छात्र इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाते हैं, ठीक है। बाकी अगर आप कहोगे तो हम फिर से आपका एक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे डिटेल वीडियो बना देंगे, क्योंकि इसमें इस बार कुछ पोस्ट को ऐड भी किया गया है, ठीक है। नोटिफिकेशन में आप देखिएगा तो शायद 16 या 18 तरह का पोस्ट है, परंतु इसमें 20 तरह का पोस्ट रिलीज किया गया है। तो कुछ कुछ यहाँ पे जो पोस्ट है वो ट्वेल्थ वालों के लिए भी, डिप्लोमा वालों के लिए भी है, ठीक है। तो जैसा आपका कमेंट आएगा उसके अनुसार फिर यहाँ पे कार्य किया जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल के लिए अपडेट के लिए। ये जो नोटिफिकेशन है आपको Profit study ऑफिशियल टेलीग्राम में अवेलेबल है, जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगर आप एलिजिबल हैं तो एक बार अपना देख लीजिएगा कि आप जिस भी जोन से फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं वहां पे आपको कितना कितना वैकेंसी जो है आपको देखने को मिल रहा है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।